दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Hero की Glamour XTec के बारे में, जो कि बहुत बड़े चेंजेस के साथ वापस आ रही है। और यहाँ पर जो चेंजेस हैं इसकी वजह से कई बाइकों के सेल पर असर पड़ सकता है, जिसमें पहले ही आ जाती है होंडा की SP 125, जिसे एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है उसकी सेल पर। तो आइए फिर पहले जान लेते हैं इस बाइक में कि कौन कौन सी चीज़ें चेंज हुई हैं जिसकी वजह से इस बाइक का जो प्राइस है वो थोड़ा सा बढ़ाया गया है और इसमें जो प्रीमियम क्वालिटी है उसे इंक्रीज़ किया गया है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि इस बाइक का नाम इस बार Hero की Glamour XTec के नाम से आ रही है। तो यहाँ पर आपको एक एक्स कनेक्शन दिया जा रहा है जिससे आप अपनी इस बाइक को अपने मोबाइल से ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। बाइक में कुछ नए 3 कलर्स आ रहे हैं, जिसमें से तीनों शेड का नाम अगर मैं बताऊं तो पहला है ग्रे ब्लू, दूसरा है ग्रे रेड और तीसरा है टेक्नो ब्लैक। तो ऐसे कुछ कलर्स हैं, तो आपको ग्रे ब्लू और ग्रे रेड ये दो कलर्स आपको नए नज़र आएंगे। बाकी टेक्नो ब्लैक तो ऑलरेडी हुआ करता था। अगर बात की जाए इस बाइक के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो वो पूरी की पूरी तरीके से I think उठाया गया Hero की एक्सपल्स 200 से, जहां पर आपको इस एक्स कनेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वैसे अगर देखा जाए तो छोटी छोटी कुछ और भी चीज़ें चेंज की गई हैं, जिसमें आपको मोबाइल चार्ज करने के लिए एक होल्डर दिया गया है, जहां पर आप अपने स्मार्टफोन को कनेक्ट कर सकते हैं एज आ व्लॉगिंग के और मैप के लिए। और साथ में आपको वहीं से ही चार्जिंग का भी ऑप्शन मिल जाएगा, जिससे आप अपने स्मार्टफोन को ऑन the way charge कर सकते हैं। बाकी इस बाइक के हेडलाइट में भी काफ़ी कुछ चेंज किया गया है, जो कि इसमें आपको LED की हेडलाइट देखने को मिल जाएगी। ब्रेकिंग की बात की जाए तो हाँ, यहाँ पर आपको ABS नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ फ़िलहाल के टाइम पर आपको CBS देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आपको फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम मिलने वाला है। इस बाइक की अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात की जाए तो ये फुल्ली डिजिटल होने वाला है, जहाँ पर आपको स्पीडोमीटर के साथ साथ गियर की पोजीशन भी दिखाई देगी, जहाँ पर आपको टेकोमीटर भी दिखाई देगा और साथ में रियल टाइम माइलेज भी देखने को मिल जाएगी। तो रियल टाइम माइलेज वाला जो सेक्शन है ये आपको काफ़ी कुछ हेल्प कर देगा, आपकी बाइक चलाने की जो तरीके हैं उसे चेंज कर देगा। जैसे ही आप ज़्यादा रेव करेंगे तो आपकी जो माइलेज है वो गिरते नज़र आएगी और आप खुद से ही अपनी बाइक को माइलेज के अंदर रह करके चलाएंगे ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा माइलेज प्रोवाइड करवा सकें। वैसे ये फीचर काफ़ी बेहतरीन होता है कार में भी तो और बाइक में तो ये बहुत ही ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है। बात करें इस बाइक की अगर इंजन की, तो यहाँ पर आपको सिंगल सिलेंडर 124 सीसी का इंजन मिल जाता है, जो कि 10.73 PS की पावर और 10.6 Nm का टॉर्क निकाल करके दे सकता है। इस बाइक के इंजन को थोड़ा सा ट्वीक किया गया है, जिसकी वजह से इसकी जो एफिशिएंसी है वो कहीं ज़्यादा बढ़ गई है, यानी कि हीट थोड़ी सी कम होगी और इसकी वजह से जो आपको माइलेज है वो ज़्यादा मिल जाएगा और साथ में जो परफॉर्मेंस है वो भी बढ़ जाएगी। और इसकी वजह से अगर फ्यूल इकोनॉमी पर ध्यान दिया जाए तो वो करीब करीब 2% आपको इंक्रीमेंट मिल सकता है अदर ग्लैमर के मुकाबले। और साथ में एक और चीज़ की इस बाइक में आपको चोक नहीं दिया गया है, यानी कि इस बाइक से चोक हटा लिया गया है, जहां पर आप इस बाइक को बिना चोक के ठंडी कंडीशन में भी स्टार्ट कर सकते हैं। आपको पता है कि कई बार कुछ बाइकें सुबह सुबह चोक लेने पर ही स्टार्ट होती हैं।
जिसमें से ये बाइक में भी आता था चोक, लेकिन अब उसे हटा लिया गया है, जिसकी वजह से इस बाइक को आप बिना चोक के ठंडियों में स्टार्ट कर सकते हैं। वो भी एक आप फीचर गिन सकते हैं। बाकी अगर इसके टायर साइज़ और ब्रेक साइज़ के बारे में बात की जाए तो फ्रंट टायर आपको मिलता है 80 100 18 का, रियर टायर मिलता है 100 80 18 का। फ्रंट की डिस्क आपको 240 mm की मिल जाती है, रियर का ड्रम आपको 130 mm का मिल जाता है। सस्पेंशन देखा जाए तो फ्रंट में आपको 120 mm के ट्रैवल वाला टेलीस्कोपिक फॉक मिल जाता है फ्रंट में, और रियर में आपको 5 स्टेप में एडजस्टेबल ड्यूल शॉक एब्जॉर्बर्स मिल जाते हैं, जिसका ट्रैवल लगभग 81 mm के आसपास रहेगा। बाइक का कुल वेट अगर देखा जाए तो 123 kg है। ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पर आपको 180 mm की मिल जाती है। सीट हाइट आपको लगभग 792 mm की मिलेगी। बाकी आपको मैंने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में ऑलरेडी बता ही दिया है। हेडलाइट आपको LED की मिलेगी, ये भी बता दिया है। टेल लाइट भी आपको इस बार LED की देखने को मिल जाएगी, लेकिन हाँ, जो इसके इंडिकेटर्स हैं वो अभी भी आपको हेलोजन के ही मिलेंगे और वो उस पर ही काफ़ी अच्छे लगते हैं। अब अगर इस बाइक के एक शोरूम प्राइस की बात की जाए तो इस बाइक का डिस्क वेरिएंट अब तक जो नॉर्मल आता था वो 77,560 रुपये का आता था, लेकिन जाहिर सी बात है यहाँ पर कुछ चीज़ें चेंज की गई हैं। एक्स कनेक्ट को डाला गया है, जिसकी वजह से इस बाइक में आपको 3,000 रुपये के आसपास का इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है। तो इस बाइक की अब जा कर के एक शोरूम प्राइस लगभग 80,500 रुपये के आसपास हो सकती है, जो कि इसका प्राइस बराबर है 100 मिलियन एडिशन के, जो कि ऑलरेडी 79,370 रुपये की आती थी। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी जल्दी से नीचे कमेंट में बता देना। भाई वीडियो अच्छी लग गई है तो लाइक ज़रूर कर देना। चलिए फिर मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग सी वीडियो में, तब तक यार ख्याल रखना अपना और अपनी बाइक्स का। Bye bye.